Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम सकर हेल्थ केयर के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको सकर हेल्थ केयर के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए जो कंपनी है 2004 में ये कंपनी स्टार्ट हुई थी। लगभग अगर आप देखोगे 17 से 18 साल ये कंपनी को स्टार्ट हुए हो चुके हैं। तो देखिए ये जो कंपनी है ये दो सेगमेंट के अंदर काम करती है। तो जो पहला सेगमेंट है उसके अंदर कंपनी अपने खुद के ब्रांड नेम पे जो ओरल लिक्विड्स होते हैं, जो ड्राई पाउडर इंजेक्टेबल्स होते हैं और जो टैबलेट्स वगैरह जो कैप्सूल्स वगैरह होते हैं, यानी कि जो खुद के जो फार्मा प्रोडक्ट्स होते हैं वो कंपनी बनाने का काम करती है। और उससे अगर हम देखेंगे तो मेनली कंपनी यूरोपियन कंट्रीज हो गया, फिर लैटिन अमेरिकन वाली जो कंट्रीज है तो वहाँ पे कंपनी उसे सेल करने का काम करती है। उसके अलावा अगर हम कंपनी के दूसरे सेगमेंट की अगर हम बात करेंगे तो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जो मैन्युफैक्चरिंग होती है, यानी कि अगर कोई कंपनी है तो उन्होंने अगर बोला है कि हमें ये 20 करोड़ का आप ये बना के दे दीजिए, तो फिर वो कंपनी यहाँ पे वो वैसे भी ये बनाने का भी ये कंपनी काम करती है। तो यानी कि अगर कोई टेक्नोलॉजी ये कंपनी के पास में अवेलेबल है, किसी के आर एन डी कंपनी के पास में अवेलेबल है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग वहाँ पे कंपनी को मिलता है। तो देखिए डेफिनेटली देखा जाए तो यहाँ पे आर एन डी के ऊपर ये लगातार ये कंपनी फोकस करती है कि क्या नए नए प्रोडक्ट की कंपनी लॉन्च कर सकती है। और जिस तरीके से अगर आप देखोगे आजकल कुछ ना कुछ नए नए यहाँ पे अब बीमारियाँ हो जाती है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली देखा जाए तो यहाँ पे आर एन डी पे कंपनी का काफ़ी ज़्यादा फोकस है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली अगर हम ग्रोथ वाइज भी अगर हम बात करेंगे तो धीरे धीरे यहाँ पे ग्रोथ भी कंपनी के नंबर्स के हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छे नजर आती हैं। अब अगर हम कंपनी के कुछ डेटा पॉइंट की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 533 करोड़ की कंपनी का मार्केट कैप हमें यहाँ पे नजर आता है। तो एक बहुत ही छोटी सी कंपनी है। अगर हम बुक वैल्यू की अगर हम बात करेंगे तो 74 रुपीज की हमें यहाँ पे बुक वैल्यू नजर आती है, यानी कि लगभग साढ़े तीन से चार टाइम्स के लगभग प्राइस टू बुक वैल्यू पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। तो वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे तो वैल्यूएशन यहाँ पे काफी अंडर कंट्रोल नजर आता है, क्योंकि अगर हम पी रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड थर्टी सिक्स का पी रेशियो हमें यहाँ पे नजर आता है और इंडस्ट्री का पी लगभग हमें यहाँ पे पच्चीस का नजर आता है। लेकिन देखिए एक छोटी सी कंपनी है, यहाँ पे बेस इफेक्ट कंपनी का काफी कम है, तो इसकी वजह से मेरे ख्याल से पी रेशियो का जो नंबर है वो हमें यहाँ पे नॉर्मल नजर आता है। अब अगर हम यहाँ पे आरओसी की अगर हम बात करेंगे तो लगभग बारह परसेंटेज का आरओसी है और आरओई का नंबर भी लगभग साढ़े तेरह परसेंटेज के लगभग हमें नजर आता है। तो देखिए एक छोटी कंपनी है, फिर भी अगर बारह पंद्रह परसेंटेज के लगभग का आरओई और आरओसी है तो मेरे ख्याल से ये नंबर अच्छा है। और धीरे धीरे जब ऑपरेटिंग लेवरेज वाला कॉन्सेप्ट प्ले आउट करेगा तो वहाँ पे मेरे ख्याल से कंपनी के जो रिटर्न रेशियो है वो हमें इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। अब अगर हम यहाँ पे डेट की अगर हम बात करेंगे तो 92 करोड़ का हमें यहाँ पे डेट नजर आता है। ये इंडिकेशन है कि लगभग 10 से 11 करोड़ का कंपनी हर साल सिर्फ इंटरेस्ट ही पे करती है। लेकिन मेरे ख्याल से डेफिनेटली देखा जाए तो यहाँ पे ये डेट से रिलेटेड इतना ज़्यादा इशू नहीं होगा, क्योंकि जो कंपनी का डेट टू इक्विटी है वो वन से कम है। और अगर हम इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की भी अगर हम बात करेंगे अराउंड six to seven times के लगभग हमें ये नंबर नजर आता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे इंटरेस्ट को पे करने में कंपनी को मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
अब अगर हम यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए पहले कंपनी 68 करोड़ के लगभग ये कंपनी रेवेन्यू करती थी। अभी अगर हम देखेंगे 130 करोड़ पे रेवेन्यू का नंबर आ चुका है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तीन साल में ऑलमोस्ट जो कंपनी के रेवेन्यू के नंबर है वो डबल हो चुके हैं। लगभग बीस पच्चीस परसेंटेज के सी ग्रोथ से यहाँ पे रेवेन्यू का नंबर हमें ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो लगभग साढ़े छह से सात करोड़ के लगभग यहाँ पे ये नंबर था। और अगर हम अभी देखेंगे तो लगभग पंद्रह करोड़ के लगभग ये नंबर आ चुका है। तो प्रॉफिटेबिलिटी भी यहाँ पे डबल हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे पिछले साल थोड़ा कंपनी को टैक्स बेनिफिट वगैरह मिला था तो वहाँ पे दो तीन करोड़ रुपए कंपनी के प्रॉफिट वहाँ से उसकी वजह से ज़्यादा हुआ था। बाकी अगर हम उसको अगर हटा देते तो लगभग बारह तेरह करोड़ के लगभग कंपनी के नेट प्रॉफिट के नंबर्स होते। लेकिन फिर भी ऑल ओवर देखा जाए तो ग्रोथ वाइज जहाँ पे twenty twenty five percent छह हज़ार से कंपनी ग्रो कर रही है, वहाँ पे ऑल ओवर अगर हम फार्मा इंडस्ट्री की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं चौदह पंद्रह परसेंटेज की ग्रोथ के नंबर्स हमें देखने को मिले हैं। तो देखा जाए तो आउट परफॉर्मेंस यहाँ पे इंडस्ट्री के कंपेरिजन में यहाँ पे आउट परफॉर्मेंस कंपनी ने दिखाया है। अब अगर हम यहाँ पे रेवेन्यू की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ऑल्दो इतना ज़्यादा रेवेन्यू में हमें ग्रोथ देखने को नहीं मिला है, लेकिन कुछ कुछ क्वार्टर्स में अगर आप देखोगे, जैसे कि ये मार्च टू दो हज़ार बाईस वाला जो क्वार्टर है, यहाँ पे कंपनी ने अपना हाईएस्ट हुआ सिंगल क्वार्टर का यहाँ पे कंपनी ने रेवेन्यू अर्न किया था। यहाँ पे थर्टी सिक्स करोड़ के कंपनी के रेवेन्यू के नंबर थे। और अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर हम बात करेंगे, नौ करोड़ के लगभग का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था जो कि कंपनी का हाईएस्ट ईयर था। लेकिन वहां पर अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो मेन प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो छह करोड़ का ही था, लेकिन यहाँ पे तीन करोड़ से नंबर आपको ज्यादा नजर आया है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी को थोड़ा टैक्स जो क्रेडिट होता है, यानी कि कुछ आप एडवांस टैक्स वगैरह भर देते हो, जो टैक्स क्रेडिट वगैरह मिलता है, तो ये टैक्स क्रेडिट की वजह से यहाँ पे तीन करोड़ का ये नंबर कंपनी का ज्यादा आया है। तो देखा जाए तो रेवेन्यू वाइज इतने ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा कोई डिक्लाइन हमें देखने को नहीं मिला है। धीरे धीरे करके रेवेन्यू के नंबर्स बढ़ रहे हैं। तो मेरे ख्याल से रेवेन्यू के नंबर्स हमें यहाँ पे एक, एक बार के लिए आप पूरी फार्मा इंडस्ट्री की अगर आप बात करोगे तो ऐसे ही नंबर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि फार्मा इंडस्ट्री के अलावा यहाँ पे कुछ ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं है कि फार्मा इंडस्ट्री में कोई ज़्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिली और वो ये कंपनी ने नहीं दिखाई हो। अब अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 62 परसेंटेज की है और एक छोटी कंपनी यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग कोई प्लेज नहीं है। तो ये एक होल्डिंग पैटर्न का भी अगर हम प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग हमें ये नजर आती है। अगर हम एफ आई एस की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे सोलह परसेंटेज की होल्डिंग है। तो देखिए छोटी कंपनी के अंदर रेयरली मैं देखता हूँ कि वहाँ पे एफ आई एस की होल्डिंग नहीं होती है और सोलह परसेंटेज यहाँ पे कोई छोटा नंबर नहीं होता है। लगभग अस्सी नब्बे करोड़ की होल्डिंग हमें यहाँ पे एफ आई एस के पास में कंपनी की यहाँ पे नजर आती है। अब अगर हम रिटेल इन्वेस्टर्स की अगर हम बात करेंगे तो 21 परसेंटेज के लगभग ही होल्डिंग है। तो देखा जाए तो अधिकतर में जब स्मॉल कैप कंपनीज को अगर आप देखोगे जो एनालिसिस हमने किया है तो वहाँ पे हार्डली हमें जितनी भी होल्डिंग होती है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ही नजर आती है। लेकिन यहाँ पर अगर एफ आई एस के पास में तो ये हमें काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। तो देखिए जब भी अगर आप एफ आई एस की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे वो तीन ही एरियाज में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उनके रहते हैं। एक तो ये हेल्थ केयर इंडस्ट्री है, फिर उसके अलावा I T और बैंक, तो उसको एनालिस करना काफ़ी ज़्यादा आसान रहता है और कमोडिटीज़ वगैरह में काफ़ी ज़्यादा साइक्लिकलिटी रहती है, तो वहाँ पे इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मैंने उनका नहीं देखा है।
अब अगर हम कैश फ्लोज की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 2011 से कंपनी के ऑपरेटिंग कैश फ्लो में यहाँ पे पॉजिटिव नजर आते हैं। हर साल कंपनी का ऑपरेटिंग कैश फ्लो में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट हर साल यहाँ पे ये कंपनी फिर से लगातार इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लगातार कंपनी री इन्वेस्टमेंट भी कर रही है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो चीज़ें यहाँ पे कंपनी की तरफ से काफ़ी अच्छी हो रही है। अगर हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपको इनफ्लो देखने को मिल रहा होगा। देखिए ये इनफ्लो का क्या कारण है, क्योंकि देखिए यहाँ पे कंपनी ने और डेट रेज किया, हर साल कंपनी और डेट रेज कर रही है, तो उसकी वजह से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे कंपनी लगातार अपना डेट भी रीपे कर रही है, इंटरेस्ट भी पे कर रही है। और देखिए अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए अगर यहाँ पे आपका जो इन्वेस्टमेंट यानी कि आप जो प्लांट एंड मशीनरी लगा रहे हो, आर एन डी कर रहे हो, तो उसका अगर आधा कैश फ्लो अगर आपका ऑपरेटिंग कैश फ्लो से भी आ रहा है तो वो चीज़ें काफ़ी अच्छी नजर आती है। और उसके अलावा अगर आप डेट वगैरह भी ले रहे हो तो ये दिखाता है कि मार्केट में अपॉर्चुनिटीज जहाँ पे कंपनी को नजर आ रही है, इसीलिए वो यहाँ पे डेट लेके और यहाँ पे अपने बिजनेस को ग्रो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए 286 पे ये कंपनी अभी ट्रेड हो रही है। पाँच साल के रिटर्न्स की अगर आप बात करोगे काफी फिनोमिनल रिटर्न्स हमें यहाँ पे नजर आते हैं। और ऑल्दो अगर आप देखोगे अभी निफ्टी में काफी ज्यादा करेक्शन हुआ है, लेकिन ये स्टॉक में हमने करेक्शन नहीं देखा और अभी हार्डली लगभग दस रुपए ये कंपनी नीचे ट्रेड हो रही है, यानी कि दो से तीन परसेंटेज के करेक्शन पे ही ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, तो देखिए मेरे ख्याल से अगर आपको हेल्थ केयर इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करना है, अगर आपको लगता है कि हेल्थ केयर इंडस्ट्री काफी अच्छे तरीके से ग्रो कर सकती है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर एक तरीके से ये जो कंपनी है तो यहाँ पे पंद्रह बीस परसेंट सी के रिटर्न एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। और एक धीरे धीरे अगर आप देखोगे एक ऑपरेटिंग लेवरेज वाला कॉन्सेप्ट अगर प्ले आउट होगा तो वहाँ पे twenty five thirty percent C के रिटर्न भी मेरे ख्याल से पॉसिबल है। और अगर आप ये मत देखिए कि यार ये स्टॉक ऑलरेडी इतना परसेंटेज बढ़ चुका है, तो आपने ये भी सोचना चाहिए कि यहाँ पे वैल्यूएशन वाइज आपने चीजें देखनी चाहिए। अगर हम अभी लास्ट बारह महीने की प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे थर्टी फाइव के पी रेशियो पे ये कंपनी अवेलेबल है। तो ऐसा नहीं है कि चार सौ परसेंट स्टॉक बढ़ गया तो हंड्रेड डेढ़ सौ के पी रेशियो पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। तो वैल्यूएशन वाइज यहाँ पे चीजें काफी नॉर्मलाइज नजर आती है, प्रमोटर्स होल्डिंग काफी अच्छी है, ग्रोथ भी काफी अच्छी है, डेट टू इक्विटी की अगर हम बात करेंगे चीजें नॉर्मलाइज है। तो मेरे ख्याल से अगर एक लॉन्ग टर्म पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्ट करना है तो इन्वेस्ट किया जा सकता है। लेकिन अभी रिसेंटली थोड़ा रैली हुआ है तो short term point of view से मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग वगैरह रह सकती है, लेकिन मेरे ख्याल से long term point of view से यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म स्टोरी मुझे यहाँ पे काफी अच्छी नजर आती है। तो इसके हिसाब से अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो इन्वेस्टेड रहिए, अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं होप करता हूं कि सकर हेल्थ केयर के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.